दोस्तों, ये है अंडे समोसे। इस लॉकडाउन में अपने किचन में इसे ज़रूर ट्राई करें, आपके टेस्ट को एक नए लेवल पे ले जाएगा। और हाँ, बैचलर्स के लिए ये रेसिपी बहुत आसान है, क्योंकि इस रेसिपी में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ इसे बनाया गया है। तो देर किस बात की, चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। अंडे समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका स्टफिंग को प्रिपेयर करेंगे। तो उसके लिए कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। लगभग एक टेबल स्पून हमने रिफाइंड ऑयल डाला है। चाहे तो आप सरसों तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन कटा हुआ। आप चाहे तो इसमें पिसा हुआ भी डाल सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर रिजल्ट देगा आपको। उसके बाद इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। तो हरी मिर्च हमने काट के डाला है, आप जितना तीखा चाहते हैं उतना डाल सकते हैं। और इसे जो है लगभग 30 सेकंड तक भूनेंगे और ये लगभग भून चुका है। तो इसमें हम करते क्या है कि आलू को थोड़ा सा हमने उबाला था, एक आलू हम इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और इसे जो है हम क्रश करके डाल देंगे और इसे जो है भूनेंगे। आधी छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे कुटा हुआ लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद हम डालेंगे इसमें कुटा हुआ जीरा पाउडर, इसे हमने भून लिया था। वैसे ही हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। उसके बाद हम इसमें डालेंगे सौंफ, इसे भी हमने रोस्ट करके हल्का सा कूट लिया था। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ये गरम मसाला पाउडर। इसमें हमने चाट मसाला और अमचूर पाउडर भी डाला था, जो दिखाना भूल गया। इसमें हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच नमक। उसके बाद इसे जो है हम मिला देंगे अच्छे तरीके से। हाँ, गैस का फ्लेम लो होना चाहिए, क्योंकि मेरा जो ये बर्तन है ना, ये एल्युमिनियम का है और काफ़ी पतला है, क्योंकि ये मांस मछली खाने वाला बर्तन है। मेरे यहाँ बर्तन अलग होता है, जिस कारण से जो है आप देख रहे होंगे चूल्हा भी अलग है और बर्तन भी कुछ अजीब सा है। लेकिन क्या करें, यहाँ पे तो कंटेंट से हमें मतलब है, बर्तन कैसा भी हो वो काम चलेगा। अगर आपका बढ़िया सपोर्ट रहा तो आने वाले टाइम में बर्तन के साथ साथ जो है आपको किचन भी शानदार हमारे वीडियो में देखने को मिलेगा। तो ये आलू हो गई है मैश, इसमें हम डाल देते हैं ये भुना हुआ बादाम। आप इसकी जगह पे मटर भी डाल सकते हैं, मटर अभी मिलेगा नहीं तो मार्केट में फ्रोजन मटर महंगा पड़ता है, आप इसकी जगह पे बादाम इस्तेमाल करें। तो इसमें हम उबला हुआ अंडा डाल देते हैं, क्योंकि anda samosa हम बना रहे हैं ना। और इसे जो है हम यहाँ पे क्रश कर देंगे। मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताऊँ, आप उबला हुआ अंडा नहीं डालना चाहते तो आप सीधे जो है अंडा डाल दीजिए, वो ज़्यादा बेटर रिजल्ट आपको देगा। वैसे ये भी डालें, लेकिन यहाँ पे जो आपको क्रश करने का झंझट जो है बन जाता है, क्रश करने का झंझट खत्म हो जाएगा अगर आप वो ट्रिक को अप्लाई करेंगे अपने अंडे samosa बनाने में। तो यहाँ पे ये हो चुकी है प्रिपेयर। दो मिनट हमने इसे भुना है, तो इसे जो है एक बर्तन में हम निकाल के रख लेंगे। ये देख सकते हैं टेक्सचर कितना बढ़िया है और इसकी सुगंध जो है बहुत अच्छी आई है। samosa बनाने के लिए हमने डो पहले से प्रिपेयर करके रखा है, तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं। वैसे एक्चुअली हमने डो प्रिपेयर नहीं किया है, मम्मी ने किया है, तो उनको जो है इसका आइडिया नहीं था कि इसका डो जो है कितना सख्त रखना है। डो काफ़ी लूज हो चुका है। यहाँ पे जो है मैदा का डो प्रिपेयर किया गया है, आप चाहे तो आटा का भी बना सकते हैं। तो ये काफ़ी लूज है, लेकिन क्या करें, इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस लोई को हम काट लेते हैं छोटे छोटे टुकड़े में। पहले इसे जो है ऑयल डाल देते हैं ताकि ये जो है एक दूसरे से चिपके नहीं, अगर हम लोई को जो है एक साथ रखते हैं। हल्का सा इसे जो है ऑयल लगाएँ तो रोल कर लेते हैं ताकि ऑयल जो अच्छे तरीके से मिल जाए और इस तरीके से रोल हम कर लेते हैं। अब इसे जो हम चाकू की मदद से छोटे छोटे शेप में जो है काट लेंगे। यहाँ पे जो है ज़्यादा छोटा भी शेप नहीं रखना है, मीडियम शेप रखना है और जितना जो है हम रोटी बनाते हैं ना उससे हल्का सा छोटा शेप आपको रखना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम इसे काट लेते हैं। ये आप देख सकते हैं हमने सारे लोई को काट लिया है। तो अब इसे जो है एक लेके हम रोल कर लेते हैं समोसे के रोटी बनाने के लिए। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हल्का हल्का दबा दें। यहाँ पे आप जो है बेलन की मदद से बेलें। हमको पता है कि हमने जो यहाँ पे मैदे का इस्तेमाल किया है तो ये जो है वापस फिर से उसी शेप में आ जाएगा, लेकिन टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप आटे लगा लगा के बेलें तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। हाँ, यहाँ पे जो है आपको कुछ इस लंबे शेप में बेलना है। मुझे पता है मुश्किल होगा, लेकिन उतना भी मुश्किल नहीं है, ये आसान है, आप आराम से बेल सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का आप बेल लें। ये जितना लंबा खींचे वो अच्छा है। मैं आपको दोबारा बेल के दिखाता हूँ इस लोई को, उसको मैंने बेल के रख दिया है। आप ध्यान से देखिए वीडियो में, बहुत आसान तरीके से जो है आप इसे बेल लेंगे। इसमें जो सूखा आटा लगा ले जब आपको परेशानी हो कुछ इस तरीके से, और इसे जो है बेल ले। तो आप ये देख सकते हैं हमने जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से बेल लिया, बिल्कुल हलवाई जैसी जो है हमने यहाँ पे बेला है ताकि इसमें जो हमें स्टफिंग भरने में आसानी हो। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे जो है समोसे के लिए रोटी बेल लिया है और ये हमारी स्टफिंग रही। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो इसे रखते साइड में। अब हम जो है यहाँ पे सबसे पहले इस रोटी को जो है और शेप देते हैं। तो यहाँ पे हमने पानी भी रखा है इसको सील करने के लिए। तो आप ये रोटी को पहले हथेली पे देख लीजिए हमने कैसे रखा है, और ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद इसे जो है हम करते क्या है कि हल्का से जो मोड़ते हैं ऐसे इस तरीके से कोन की शेप में, और मोड़ की जो है इसे जो है हल्का हल्का दबा दे ताकि ये एक दूसरे से चिपक जाए। आप चाहे तो पानी भी लगा सकते हैं यहाँ पे। उसके इस तरीके से पकड़ ले और नीचे से भी जो है सील कर दे। उसके बाद इसमें जो है हम स्टफिंग भरेंगे। आप ये देख सकते हैं और कुछ इस तरीके का जो है आप दिख रहा है। तो इसमें हम डाल देते हैं स्टफिंग। स्टफिंग ज़्यादा आपको नहीं डालना है, नहीं तो फटने का डर रहेगा। वैसे फटता तो नहीं है क्योंकि हमने मैदे के समोसे बनाया है, लेकिन फिर भी हमें रिस्क ज़्यादा नहीं लेना है। और इसे जो सील करने के लिए पानी हम इसमें लगा देते हैं और कुछ इस तरीके से जो है हम इसे चिपका देते हैं। अच्छे तरीके से पानी लगाने से जो है ये अच्छे तरीके से चिपक जाता है। तो आप इसमें जो है पानी का ज़रूर इस्तेमाल करें। तो ये कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं samosa हमारा परफेक्टली जो है बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम जो है सारे समोसे को बना लेंगे। कुछ इस तरीके से जो है हमने यहाँ पे छः समोसे बनाए हैं। तो चलिए इसे फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। कढ़ाई में हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे, लो फ्लेम पे इसे पकाएंगे।
एक बात का ध्यान रखिए कि यहाँ पे जो है आपको फ्लेम को हाई नहीं करना है। हाई करिएगा तो samosa जो है वो जल जाएगा और अंदर से जो है वो पकेगा नहीं। लगभग एक मिनट हो चुके हैं तो इस समोसे को हम पलट देते हैं। यहाँ पे आपको बबल्स नज़र आ रहा है ना समोसे में, वो एक्चुअली अंडा और तेल जो कम है ना उसी कारण से आ रहा है। तेल अगर आप डिप करके देंगे तो उसमें बबल्स नज़र नहीं आएंगे। तो ये लगभग तीन मिनट हो चुके हैं, तीन मिनट से ज़्यादा हमने नहीं पकाया और हमारा samosa जो काफ़ी क्रिस्पी और काफ़ी कलरफुल निकल कर आया, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे समोसे को फ्राई करके निकाल लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारे सारे अंडे समोसे बनके रेडी हो चुके हैं, काफ़ी क्रिस्पी बना है और काफ़ी बढ़िया कलर आया है। आप देख सकते हैं बहुत आसान रेसिपी है, घर में इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बना है और साथ में सॉस के साथ जो है इसे अपने फैमिली के बीच सर्व करें। कैसी लगी रेसिपी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को यहाँ तक देख लिए तो लाइक और शेयर करके हमें सपोर्ट करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell icon all press कर लें। मैं आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में ज़रूर आऊँगा।